नमस्कार, Tibettv के हिंदी प्रसारण में स्वागत है। Tibettv के साप्ताहिक हिंदी समाचार में हम दर्शकों को परम पावन Dalai Lama, वर्तमान तिब्बत के परिस्थिति, निर्वासन में तिब्बत तथा विश्वव्यापी तिब्बती आंदोलन के संदर्भ में जानकारी प्रस्तुत करते हैं। आपके साथ मैं हूं तेंजिन पेलजोर। आगे देखिए इस सप्ताह के प्रमुख समाचार। कनाडा के विदेश मामले संबंधी संसदीय स्थायी समिति द्वारा तिब्बत मुद्दे पर सर्वसम्मति से प्रस्ताव पारित। केंद्रीय तिब्बती प्रशासन ने संयुक्त राष्ट्र उच्च आयुक्त मिशेल बैचलेट से तिब्बत यात्रा करने की अपील। शिक्षा कल्याण थरलन डोमा ने जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के कुलपति के साथ मुलाकात की। लंदन तिब्बत कार्यालय के प्रतिनिधि ने चीन लोकतंत्र पार्टी के प्रतिनिधिमंडल के साथ मुलाकात। फ्रेंच सेनेट के तिब्बत समर्थक समूह की प्रतिनिधिमंडल का तिब्बत कार्यालय में स्वागत। अब सुनिए समाचार विस्तार से। केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के Sikyong पेम्पा त्सेरिंग का जर्मनी और अमेरिका की आधिकारिक यात्रा के बाद 2 मई से कनाडा का यात्रा कर रहे हैं। Sikyong पेम्पा त्सेरिंग का राजधानी ओटावा हवाई अड्डा पहुंचने पर विभिन्न तिब्बती संगठनों तथा तिब्बती जनता ने हर्ष उल्लास के साथ स्वागत की। 3 मई को तिब्बत पर कनाडा संसदीय मैत्री समूह ने Sikyong टाशीलिम्बू मठ के जिगेप रिम्पोछे तथा प्रतिनिधि नमगेल छोटुप के स्वागत में संसदीय हिल पर एक समारोह का आयोजन किया था। इस स्वागत समारोह में कनाडा के आवास और विविधता मंत्री अहमद हुसैन, संसदीय समूह के अध्यक्ष आरिफ वीरानी, सांसद रैंडल गैरिसन, सांसद एलिजाबेथ मई, सांसद गार्नेट जीनियस, सांसद जेम्स मेलोनी आदि कई वकालत अधिकारियों के प्रमुख शामिल थे। इसी प्रकार 5 मई को Sikyong पेम्पा त्सेरिंग और जिक्यब रिम्पोछे ने कनाडा सेनेट और हाउस ऑफ कॉमन्स के विदेश मामले की स्थायी समिति में तिब्बत मुद्दे, वर्तमान तिब्बत की बिगड़ती परिस्थिति तथा तिब्बत के 11वें पेंचन लामा के बारे में सुनवाई दी थी।
Of the Central Tibetan Administration, the Venerable Tenzin Rabgyal, Abbot of Came about. It's not one language, one nation, one language, one culture. Uh, I, I just wonder if there'd be unanimous consent to adjourn debate on this.
इस सुनवाई के परिणाम स्वरूप संसदीय स्थायी समिति ने तिब्बत मुद्दे की शांतिपूर्ण समाधान हेतु सर्वसम्मति से प्रस्ताव पारित किया था।
Questions. Happy to Canada. Uh, so, so there's a, a, a reworking of the
इससे पूर्व सांसद आरिफ वीरानी ने हाउस ऑफ कॉमन्स में Sikyong पेम्पा त्सेरिंग को आधिकारिक रूप से स्वागत किया था।
To take up the cause of Tibetan struggle for basic human rights and to join me in welcoming these two Tibetan leaders. Thukje Che.
अपने सुनवाई में Sikyong पेम्पा त्सेरिंग ने चीनी शासन के अंतर्गत तिब्बत के अंदर की बिगड़ती राजनीतिक तथा मानव अधिकार स्थिति के बारे में जानकारी साझा की।
Works. She also helped organize uh, a roundtable meeting with ambassadors where the Canadian chief of uh, deputy chief of mission was also present, because the idea was to see how like-minded countries can come together uh, on the uh, uh, when majority community uh, completely overwhelmed
उन्होंने तिब्बती भाषा और संस्कृति पर चीनी शासन द्वारा दमनकारी नीति अपनाए जाने पर चिंता प्रकट की। इसके अतिरिक्त Sikyong ने कनाडा नीति निर्माताओं से चीन के खिलाफ अधिक विधेयक और प्रतिबंध लगाने की आग्रह की।
cultural genocide. What is happening is Uyghurs have and they present.
इसी प्रकार Sikyong पेम्पा त्सेरिंग ने कनाडा के विभिन्न शहरों में रह रहे तिब्बती समुदायों तथा युवा पीढ़ी के समूह को केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के आधिकारिक नीति, मध्यम मार्ग दृष्टिकोण तथा वर्तमान तिब्बत की स्थिति पर संबोधित किया था। केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के शिक्षा कानून अर्थात मंत्री थरलम डोल्मा और सचिव जिग्मे नमग्याल ने जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर शांति श्री पंडित के साथ मुलाकात की। इस बैठक के दौरान कालून थरलम डोल्मा ने जेएनयू में तिब्बती विद्यार्थियों को फीस वृद्धि से हुई समस्याएं से अवगत कराया। साथ ही उन्होंने इस विश्वविद्यालय से स्नातक केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के विभिन्न विभागों सहित विश्व भर के प्रसिद्ध संगठनों में सेवा किए जाने की जानकारी साझा की। इसके अतिरिक्त कालून थरलम डोल्मा, सचिव जिग्मे और संबोटा तिब्बती स्कूल के निदेशक ने केंद्रीय विद्यालय संगठन के आईआईएस आयुक्त निधि पांडे और उसके सहयोगियों के साथ तिब्बती स्कूलों को फंड प्राप्ति हेतु मुलाकात कर चर्चा की। गत वर्ष संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के उनतालीसवें सत्र के दौरान उच्च आयुक्त मिशेल बैचलेट ने मई महीने में चीन तथा अन्य क्षेत्रों का यात्रा करने की घोषणा की थी। इस यात्रा का स्वागत करते हुए केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के सूचना एवं अंतर्राष्ट्रीय संबंध विभाग के कालून नॉर्जिन डोल्मा ने 29 अप्रैल 2022 को एक बयान जारी किया था। अपने बयान में उन्होंने कहा कि संयुक्त राष्ट्र उच्च आयुक्त मिशेल बैचलेट द्वारा हमारे पिछले अपील पत्र की जवाब नहीं देने के लिए असंतुष्टि जताई है। उन्होंने कहा कि तिब्बत में चीन द्वारा मानवाधिकारों की अत्याचारों पर उच्च आयुक्त की चुप्पी बेहद चिंताजनक है।
उन्होंने कहा कि उच्च आयुक्त को तिब्बत में मानवाधिकार स्थिति का अवलोकन और आकलन हेतु मानवाधिकार पर उच्च आयुक्त कार्यालय के लिए सार्वजनिक रूप से जिम्मेदारी होनी चाहिए। इसलिए उन्होंने संयुक्त राष्ट्र उच्च आयुक्त से चीन द्वारा अधिकृत क्षेत्रों की यात्रा के साथ तिब्बत में भी स्वतंत्र यात्रा करने की अपील की। लंदन तिब्बत कार्यालय के प्रतिनिधि सोनम फ्रासी तथा अधिकारियों ने चीनी लोकतंत्र पार्टी के प्रतिनिधिमंडल के साथ मुलाकात की। तिब्बत कार्यालय के अधिकारियों को चीनी प्रतिनिधिमंडल के अध्यक्ष श्री हाओ हुआंग ने आमंत्रित किया था। अपने संबोधन में प्रतिनिधि सोनम फ्रासी ने श्री हाओ का धन्यवाद करते हुए कहा कि हम तिब्बती लोग चीनी लोकतंत्र पार्टी के प्रति एकजुटता प्रकट करते हैं। उन्होंने कहा कि चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग के नेतृत्व में वर्तमान तिब्बत की स्थिति बद से बदतर हो रही है, लेकिन हमें विश्वास है कि एक दिन तिब्बत को चीनी कम्युनिस्ट शासन से ज़रूर वास्तविक स्वायत्तता प्राप्त होगा और भविष्य में हम तिब्बत में ज़रूर मिलेंगे। इसी 22 मई 2022 को फ्रेंच सेनेट के तिब्बत समर्थक समूह के प्रतिनिधिमंडल ने तिब्बत मुद्दे के प्रति समर्थन तथा एकजुटता प्रकट करने हेतु पेरिस तिब्बत कार्यालय का दौरा किया था। तिब्बत कार्यालय आगमन पर प्रतिनिधिमंडल को तिब्बत कार्यालय के प्रतिनिधि टाशी फुंजोक तथा सचिव नामगिल समडुप ने स्वागत किया था। इस प्रतिनिधिमंडल में समूह के अध्यक्ष सेनेटर श्रीमती जैकलिन ब्रिनियो, सेनेटर श्रीमती जॉली गेरुओट, सेनेटर एंड्रो गैटलिन, सेनेटर एलम होपार्ट और सचिव थियरी मुनेर शामिल थे। प्रतिनिधि टाशी ने उन्हें तिब्बत मुद्दे के प्रति समर्थन देने के लिए आभार प्रकट की और परम पावन Dalai Lama जी के स्वास्थ्य एवं कार्यक्रम के बारे में जानकारी दी। साथ ही उन्होंने तिब्बत के अंदर की गंभीर परिस्थिति के बारे में जानकारी देते हुए कहा कि संयुक्त राष्ट्र उच्च आयुक्त मिशेल बैचलेट द्वारा आगामी चीन यात्रा में तिब्बत मुद्दे को दरकिनार करने के लिए निराशा प्रकट की। इसी के साथ आज का खबर यही समाप्त होती है। अगले हफ्ते हम फिर मिलेंगे। मुझे दीजिए आज्ञा। धन्यवाद।